हलो दोस्तों मेरा नाम है मुहम्मद कैसर और आप देख रहा हैं study channel इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ diet यानि D.I.E.T. जिसका नाम आपने सुना ही होगा district institute of education and training यहाँ पर होने वाली भरती की lecture r यानि प्रवक्ता की और senior lecture r यानि वरिस्ट प्रवक्ता की दोस्तों senior lecture r की भरती आई हुई है इसके लिए आवेदन हो रहे हैं बात करेंगे वीडियो में आगे lecture r के बारे में भी तो लाक्ष तक वह रहेगा सर जनकर्य आपको दी जाएगी diet में lecture r की भरती का इंतजार उत्तर प्रदेश में काफी समय से हो रहा है इस समय दोस्तो उत्तर प्रदेश लोक सिवाय होगा यानि यूपी PCS के लिए notification निकाला जा चुका है और इसके लिए आवेदन हो रहे हैं आवेदन 16 माज से ही हो रहा है और registration और fee payment करने की जो last date है वो आज तक ही है 12 April तो आज तक आपको इसके लिए आवेदन करना होगा और submit हाला कि आप 16 प्रेल तक कर सकते हैं PCS 2022 के तहत senior lecturer की भरती हर साल आती है और इस बार भी आई हुई है मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ तो notification में दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं पांचवे नंबर पर जो special अहरता वाले पद हैं यहां पर आपको वरिष्ट प्रवक्ता देख देखने को मिल जाएगा तो फिलहाल PCS 2022 के तह senior lecturer की भरती आई हुई है और उसके लिए आप जल्दी से जल्दी आवेदन कर लीजिए और यहां पर दोस्तों इस पद की योगिता के बारे में बात करें तो यहां पर देख सकते हैं कि सनाकोतर यानि PG और इसी के साथ साथ बी भी मतलब नहीं है PG आपका किसी भी फिल्ड में हो इससे भी कोई मतलब नहीं है आपका MA हो MSE हो MCOM हो MTK हो कुछ भी हो बस आपका PG होना चाहिए और BA होना चाहिए आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं तो यहां से आपको एक चीज के लिए हो गई होगी PCS के तह दोस् सहरता वाले भी पद होते हैं जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं यह सभी विसे सहरता वाले पद हैं और इसमें पांचवे नंबर पर सिनियर लेक्षरार है जिसकी विसे सहरता PG प्लस बीड है चैन के प्रक्रिया की बात करें तो PCS के तहत यह भरती आती है तो यहां पर करी भी होगा मेंस भी होगा और इंटर्व्यू भी होगा आयूसीमा 21 से लेकर 40 साल है बाकी मैंने एक्जाम पैटन पर पूरा एक अलग से डीटेल में वीडियो बनाया हुआ है तो आप वीडियो जरूर देख लीजिएगा डेस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया ह मैं आपको थोड़ा सा search में बता देता हूँ यहाँ पर प्रारंबी कारता परिक्षा याने प्री का एक इंजाम होगा जिसमें दो पेपर होंगे एक जीयस का पर होगा एक सीसेट का पेपर होगा सीसेट में आपको 33% नमबर लाना होगा ये सिर्फ और सिर्फ पास करने के लिए होता है जो आपकी मेरिट बनेगी प्री का वो जी के वाले पेपर से ही बनेगा उसके बाद दोस्तों आप कौलिफाई होंगे मैंस के लिए यानि लिख्यत परिक्षा के लिए प्री आपका अपका पंदरसो नंबरों का होगा जहां पर ग्यारा सो नंबर का यह अनिवा के नंबर पर ही बनाया जाता है फॉर्म बनने की जो लास्ट डेट है उस दिन तक आपकी सभी आरता हैं पूरी होनी चाहिए फॉर्म बनने की जो फी होती है PCS की वह ज्यादा नहीं होती है यहां पर आप देख सकते हैं यु आर और युड सबैंटने की वहीं पर ऐसे के लिए 25 रुपए है वहीं पर दिव्यांगा बेट्टेों के लिए फॉर्म बनने की जो फी है और सिर्फ 25 रुपए हैं तो आप इसके लिए जल्दी सिल्दी आविदन कर लिजिए यदि आप इस पद के लिए ऐलिजीबल हैं तो पिलहाल जो कुल पदों पर भरती आई हुई है PCS में वो 250 है 250 में ही सभी पद है इसका भी आपको ध्यान रखना है तो सिनियर डाइट लेक्षडार के जो पद हैं काफी इसमें कम है और पे ग्रेड की बात करें तो 400 पे ग्रेड की PCS में पद होते हैं लेकिन इसमें नाप करना चाहते हैं PCS 2022 में तो इस पर मैंने पूरा डीटेल में वीडियो बनाया हुआ है उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है चेक जरूर कर लीजिए तो यह हो गया PCS 2022 के थूरू डाइट में निकली हुई सिनियर लेक्षडार की भरती अब की आने वाले समय में देखने को मिलेगा तो मैं आपको एक न्यूज आर्टिकल यहां पर दिखाना चाहता हूं इससे पहले मैं आपको एक्षिश बता दूँ आप बिल्कुल भी कन्विश्यूज मत हो येगा वरिष्ट प्रवक्ता की भरती PCS 2022 के थूरू आई हुई है उस लेक्षरार की भरती अलग से आएगी तो इसमें पदों की संख्या अच्छी खासी होगी इसमें योगिता भी अलग होगा इसमें एक्जाम पैटर्न भी अलग होगा तो ये आप समय लीजिए एक न्यूज आप देखेंगे दोस्तों ये 22 सितंबर 2019 की न्यूज है इस समय य डायट में बहुत सारे पद रिक्त हैं वो चाहें टीचिंग स्टाफ के पद हो या नॉन टीचिंग स्टाफ के पद हो कोड ने आदेश दिया था 30 अक्टूबर तक भरती को पुरा करने के लिए लेकिन भरती आ नहीं पाई उसके बाद कोवीड आ गया पुरा 2020 में ही बित गया और कुछ भी हो नहीं पाया हो सकता है आने वाले समय में एक भरती डायट लेक्षरार की देखने को मिले न्यूज आप देख सकते हैं लहाबाद हाई कोड की लखनाव पीठ ने प्रदेश के सतर जिलो में अस्थापी जो डायट है डायट का फूल फॉर्म आपको बता में खाली हैं बहुत सारे पड़ डायट में खाली हैं दोस्तों और एक बड़ी भरती आ सकती है 2022 में वस 2016 में दायर याचिका में कहा गया था कि राय सरकार ने वस 1986 में 70 जिलो में डायट की अस्थापना की थी लेकिन इन में अब तक जरूरी स्टाप मोहया नहीं करा जा सका यहां पर लेक्चरार और सिनेर लेक्चरार के 79% पद खाली हैं तो सिनेर लेक्चरार की तो भरती PCS के तुरू हर साल कुछ ने कुछ पदों पर हो रही है लेकिन लेक्चरार पदों पर भरतियां नहीं आ रही है 2015 के बाद कोई भरती नहीं आई तो यहां पर बहुत सारे प पूरा किया जाए डाइटों में स्टाफ की कमी दूर करने के लिए उठाएं कदम और सरकार को याद दिलाया डाइट का उद्देस आखिर डाइट कयो बनाया गया था और वहां पर जब काम करने वाले स्टाफ ही नहीं तो डाइट काम कैसे करेगा डायट दोस्तों जहां पर यो BTC या डियलेट वाले चाहते हैं जहां पर अपनी ट्रेनिंग करते हैं इसलिए के साथ डाइट के बहुत सारे काम है यूपिटेट की मार्क सिट वगर अभी डाइट से ही डिस्ट्रिब्यूट होती है तो डाइट में भरती कराना जरूरी है और यहां पर लिखा गया है कि स्कूल चलो अभियान वह प्रात्मिक विद्यालों में अधापकों के ट्रेनिंग समय आठ महतपड उदेशों के लिए उत्तर प्रदेश के सतर जिलों में डाइट के अस्थाप नकी गए थी यहां पर 69% पद लेक्शरार और सिनर लेक्शरार के खाली हैं कोड ने कहा था थ थी तो 1280 पदों पर वेकेंसी को निकाला गया था बात करें योगिता की तो यहां पर दोस्तों जो योगिता थी 2015 में जब वेकेंसी आई थी तो यहां पर भी पोस्ट ग्रेजुएशन और बीड ही मागा था लेक्शरार के लिए भी लेकिन यहां पर परसेंटेज की बाद होती है 21 से लेकर 40 साल यहां पर भी है इसमें कोई समस्या नहीं है देख सकते हैं पिछली बार वेकेंसी 1280 पदों पर आई हुई थी और यूपी पीएसी ने ही इस भरती को कराया था तो विशवार भरती आती है जब सिर्फ लेक्शरार के पद पर भरती आती है और अच्छ सारे पता हैं biology physical education education उर्दू social science social economics history civics आर्ट social work statics home science Sanskrit geography psychology psychology in regional psychological center तो इस तरह से बहुत सारे पत हैं विशावार भरती आती है तो आपका संबंदित विसे में ही PG होना चाहिए और उसके बाद आपका बीएड भी होना चाहिए जबकि PCS के जो भरती आती है वहाँ पर विशावा के बड़ती हैं वहाँ पर सिंपल आपका PG PLUS BA होना चाहिए एक्जाम पैटन की बात करें पिछली बार जब एक्जाम इसका कराय गया था तो पैटन क्या था इसमें दोस्तों एक पेपर होता है और एक्जाम इसका काफी जादा सिंपल है तुलना करें PCS से क्योंकि वो सिनियर लेक्षरार है ये लेक्षरार का पद है यहाँ पर आपके पेपर में दो पार्ट होंगे पार्ट वन में पचास नमबर के सवाल पुछ जाएंगे यहाँ पर दोस्तों 15 कोशन पुछा जाएगा जनरल आवैरनेस का GKS से यहाँ पर GKS और करेंट अफेर पुछा जाएगा उ पार्ट वन में वह हाई स्कूल के लेवल का होगा बात कर हैं पार्ट टू का यहां पर सौ सिक्षा सास्त्र है वहां से सवाल 30 पूछे जाएंगे तो चीजों को आप समझ गए होंगे बिलकुल क्लेरली बागी कोई आपके सवाल हो तो आप हमसे कॉमेंट सेक्षन में पूछ सकते हैं एक बार मैं आपको और याद इला दूँ PCS 2022 के तह सीनेर लेक्षरार प्रद के लि है लेक्षरा की भरती आगे भाविस में जैसे या थी है या कोई भी नियू जिसके संबद में हमें मिलती है तो आपको सुचना दिया जाएगा फिलाल इस वीडियों बस इतना ही वीडियो को लाइक और शेर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब पर के वह लाइगन दबा लिजे दोस्तों ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फरमेशन मिलती रहे थैंक्स वार वाचिंग